Science from ankurvilla में NCERT chemistry class six का पार्ट जो चल रहा था, आपका चैप्टर फाइव था, उसका सेकंड पार्ट आज हम लोग लेंगे, सेपरेशन ऑफ सब्सटेंसेस। इसमें फर्स्ट पार्ट कंप्लीट हो चुका है, आप लोग चाहें तो उसको एक बार रिवाइज करने के लिए पार्ट वन को जाके एक बार देख सकते हो उसको स्टार्ट करने से पहले। यहीं पर एंड किया था, यही पोर्शन था आपका sedimentation, decantation एंड filtration. ठीक है, इसको मैंने एक फिगर के हिसाब से बताया था, यही फिगर थी उसमें भी, तो आप ये देख सकते हो। सबसे पहली चीज़ है कि एक मडी वाटर ले लो, गंदा पानी ले लो कैसा भी, और अगर आपको गंदा पानी नहीं मिल रहा है तो आप आर ओ से पानी निकाल के बाहर से थोड़ी सी मिट्टी लाओ, डस्ट लाओ और उसमें मिक्स कर लो, वो पानी गंदा हो जाएगा। ठीक है, ऐसी चीज़ें लाना जो उसमें इनसॉल्युबल हो, और सॉल्युबल भी हो तो भी कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि आप जो भी लाओगे वो अपने आप में ही इनसॉल्युबल होगी, हाँ इनसॉल्युबल होगी, उसमें मिक्स नहीं होगी। ठीक है, उसके बाद उसको थोड़ी देर के लिए जब रखेंगे तो उसमें मोस्टली जो जो मैक्सिमम वेटी पार्ट होगा, जिसका सबसे ज्यादा मास होगा, वो नीचे सेटल डाउन हो जाएगा, जैसा इसमें लिखा है इनसॉल्युबल सॉलिड। इस तरीके से वो सामान, वो जो जो भी चीज आप मिलाओगे वो नीचे बैठ जाएगी। उसके बाद उसी फिल्टर, उसी बीकर को जिसको ये जो सेटल डाउन हो गया, उसके बाद जब हम इसके से पानी निकालेंगे तो वो पानी, या पानी बोल रहे हैं ना लिक्विड, यहाँ पे तो कुछ और भी हो, हमने जो लिया है वो पानी लिया है, तो उसमें जितना भी वेटेड पार्ट है वो सारा का सारा तो नीचे सेटल डाउन हो जाएगा, लेकिन फिर भी कुछ पार्ट ऐसा रह जाएगा जो इसमें अभी भी पानी में डिजोल्व है, इस पानी को पिया नहीं जा सकता। ठीक है, तो उस केस में ये जो बीच वाली प्रोसेस है, फर्स्ट प्रोसेस में हमने sedimentation किया है, सेकेंड प्रोसेस में जब ये पानी अलग कर रहे हैं, ये प्रोसेस है decantation, और लास्ट प्रोसेस जो filtration है उसमें जो decantation करने के बाद, यानी कि इस वाली जगह पर देखो ये हुआ, कलर चेंज कर लेते हैं, ये हमारा नंबर वन, ये नंबर टू और ये नंबर थ्री। ये जो थर्ड वाला बीकर है, ये वाला, इसके पानी को जब हम फोर्थ बीकर में यानी फोर्थ स्टेप में लेकर जाएंगे, जो इस फिगर में शो नहीं हो रहा है, तो वहां पर हम एक फिल्टर पेपर यूज करेंगे। ठीक, फिल्टर पेपर, उस फिल्टर पेपर से वो पार्ट्स जो कि हमारे नेकेड आईज से भी यहाँ दिखाई नहीं दे रहे, वो उसमें से सेपरेट हो जाएंगे, और उसके बाद जो पानी में मिलेगा वो बिल्कुल क्लीन वाटर होगा, प्योर वाटर होगा। ठीक है, ये है तीन, sedimentation, decantation एंड filtration. मुझे लगा हो सकता है लास्ट पार्ट में शायद वो उतना क्लियर नहीं हो पाया था, इसलिए मैंने इसको एक बार फिर से ले लिया। नेक्स्ट टॉपिक चैप्टर को आगे बढ़ते हुए आगे देखते हैं आगे क्या चीज है, evaporation. इसके लिए आप भी देखो, एक बीकर में फिर से पानी ले लो, इसमें कुछ इसने बॉल्स डाली हैं, कुछ भी पार्टिकल्स हैं जो फ्लोट कर रहे हैं, और थोड़ी देर बाद क्या देखते हैं, वो ये थोड़ी देर का मतलब एक मिनट दो मिनट नहीं, अगर आप इसको रूम के अंदर रख रहे हो तो ये थोड़ी देर होगा at least twenty four hours.
सुबह सुबह रखेंगे तो नेक्स्ट डे सुबह जब हम इसको चेक करेंगे तो ये पानी कुछ कुछ लेवल में इसमें कम दिखाई देगा। यानी आप ये कह सकते हो कि यहाँ पर जितना लेवल ये दिख रहा है इसके कंपैरिजन में ये लेवल कम हो गया। ठीक, this process is called evaporation. लेकिन यहाँ पर एक कंडीशन होती है, जैसे रूम टेम्परेचर है तो भी हीट तो प्रोवाइड है इस, इस एटमॉस्फेयर में, इस जगह पर कहीं ना कहीं अगर ये रूम के अंदर है तो भी यहाँ पे हीट तो है। और अगर हमको इसमें स्पीडी रिएक्शन चाहिए या इसको जल्दी देखना है, इस पे एक्शन तेज होना चाहिए, तो उस एक्शन के लिए हमको यहाँ पर एक और चीज लानी पड़ेगी। क्या? अगर इसको उठा के हम बाहर रख देते हैं, ये क्या है, कैसा दिख रहा है, सन जैसा। ठीक है, इस चीज को अगर हम धूप में रख देते हैं तो हमें चौबीस घंटे चौबीस आवर्स नहीं रुकना पड़ेगा, ट्वेल्व आवर्स में ही हमारा काम हो जाएगा, हमें ये आउटपुट दिख जाएगा। ठीक है, और अगर हमें धूप में भी नहीं जाना है तो फिर थर्ड ऑप्शन हमारे पास बचता है, यहाँ से नीचे से हम इसको हीट करेंगे फ्लेम से, बंसन बर्नर से, कैसे भी। तो आप देखोगे कि ये आपका पानी यहाँ से कम होकर ऐसा हो जाएगा। और इसका एक बेस्ट एग्जाम्पल है, आप घर में जब भी चाय बने तब आप जाके किसी भी, आप वहां पे जाके देखना तो आपको वो पानी कम होता हुआ दिखाई देगा और उस समय जो वेपर्स होंगी वो क्लियरली दिखाई देंगी ऊपर जाते हुए। ठीक, अब इसकी डेफिनेशन पर आ जाते हैं। तो डेफिनेशन कुछ ऐसी है, the process of conversion of water into its vapour is called evaporation. ये तो प्रोसेस हो, लेकिन उसके लिए कंडीशन होनी चाहिए। अगर हमें स्पीडी या जल्दी कुछ देखना है तो हमें उसको कुछ ना कुछ एक्स्ट्रा प्रोवाइड करना पड़ेगा। ठीक है, I think ये क्लियर हुआ। नेक्स्ट नेक्स्ट है condensation. ये फिगर, ये चीज आपने कई बार देखी होगी लेकिन शायद कभी गौर नहीं किया। <coughs> सॉरी। तो इस बार क्या करना, जब मौसम ठंडा होगा ना तब आपके घर में जो शीशा लगा है उस पर जाके फूंकना। ठीक, सिंपली, और इस और कुछ नहीं करना। आप देखोगे सामने वाटर ड्रॉपलेट्स आपको इसी तरीके की दिखाई देने लगेंगी। सेकेंड ऑप्शन, सेकेंड केस में आप एग्जांपल आप ऐसे ले सकते हो कि ठंड के मौसम में आप अपनी कार के अंदर बैठ जाना और थोड़ी देर के बाद आपको इस तरीके के ड्रॉपलेट्स कार के जो विंडो के शीशे होते हैं, जो पीछे वाला शीशा होता है, आगे वाला शीशा होता है, उन सब पे इस तरीके से ड्रॉपलेट्स दिखना शुरू हो जाएंगे। फिर यहाँ पे अगर स्पीडी रिएक्शन चाहिए, जल्दी देखना है, तो घर के चार लोगों को और बैठा लेना उस कार के अंदर, और जल्दी हो जाएगा ये काम। ठीक है, तो अब इसकी डेफिनेशन पर आते हैं। डेफिनेशन है कुछ ये, क्या? Process of conversion of water vapour into its liquid form is called condensation. Simple, just opposite of evaporation. इसके अलावा और कुछ नहीं है। एक आपको डेफिनेशन अगर याद हो गई है, एक का प्रोसेस याद हो गया है, तो दूसरा अपने आप हो जाएगा। और अल्टीमेटली मेरा फिर भी कहना यही है कि ये डेफिनेशन रटने से अच्छा है आप इसका कॉन्सेप्ट समझ लो। evaporation क्या होता है, लिक्विड को वेपर्स में कन्वर्ट करना।
सिमिलरली condensation क्या होता है, is nothing but the reverse process of evaporation, means vapours को उसके लिक्विड फॉर्म में कन्वर्ट करना। एक से हम एक में हम लिक्विड से वेपर में जा रहे हैं, दूसरे में वेपर से लिक्विड में जा रहे हैं, बस इसके अलावा और कोई प्रोसेस ही नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट सैचुरेशन, आपके चैप्टर का लास्ट टॉपिक जो है वो है सैचुरेशन। यहाँ पर एक वर्ड सैचुरेटेड लिखा हुआ है, सैचुरेशन मैंने अपनी तरफ से लिया है। अब बात आती है सैचुरेशन होता क्या है। देखो सबसे पहले क्या करना है हमको, इस तरीके से एक वाटर बीकर में पानी ले लो, नॉर्मल वाटर जो हम पी सकते हैं, प्योर वाटर, आर ओ वाला ले लो, टैप वाला ले लो, कोई भी कैसा भी, ठीक है। उसमें नमक मिलाएंगे और उसके बाद चम्मच से उसको हिलाएंगे, स्टिर करते जाएंगे, नमक आप थोड़ी देर में देखोगे डिसॉल्व हो गया, ठीक, गायब हो गया। फिर और प्रोसेस कर, यही प्रोसेस हम रिपीट करेंगे, फिर से उतना ही नमक उसमें मिलाएंगे, एक बार, दो बार, तीन बार, चार बार। एक लिमिट के बाद आप इसको जब स्टिर करोगे तो आप देखोगे कि वो जो नमक है वो उसमें डिसॉल्व होना बंद हो गया और वो नीचे पड़ा हुआ है, या जब तक आप स्टिर कर रहे हो तब तक वो आपके स्पून के साथ घूमता जा रहा है, आपको दिखाई देगा क्योंकि आप ट्रांसपेरेंट बीकर लिए हो या ट्रांसपेरेंट ग्लास लिए हो, ठीक है। तो अब क्या करना है हमको, अगर हमें बचा हुआ जो हमने डिसॉल्व किया है नमक उसको ऐड करना है तो क्या करना पड़ेगा। तो उससे पहले वाली बात मेरी ये है कि ये वाला जो सॉल्यूशन जिसमें हम ऐड कर चुके हैं और अब ये डिसॉल्व हो चुका है, ये हो गया हमारा सैचुरेशन पॉइंट, और ये वाला सॉल्यूशन कहलाता है सैचुरेटेड सॉल्यूशन, ठीक। ये वाला सॉल्यूशन हो गया हमारा सैचुरेटेड सॉल्यूशन। इसके बाद अब इसमें बिना कुछ करे यानी मैकेनिकल एफर्ट डाले, जैसे कि हम चम्मच से ही हिला रहे हैं, बिना कुछ एफर्ट डाले हम इसको एब्जॉर्ब नहीं करा सकते, ठीक। नेक्स्ट स्टेप, नेक्स्ट स्टेप कुछ ऐसी होगी जो कि यहां से यहां पर जा रही है। साल्ट सॉल्यूशन वही वाला था, हमने यहाँ बंसन बर्नर से इसको हीट करना शुरू कर दिया। बंसन बर्नर एक ऐसा एपरेटस होता है जो आपको लैब में मिल जाएगा, जस्ट एक इस तरीके का, जैसे आप कैंडल समझ लो, इस टाइप का होता है। इसमें नीचे ये गैस पाइप लगा हुआ है यहाँ पर, और सिलेंडर जो घर में एल पी जी यूज होती है उस टाइप का एक सिलेंडर इसमें कनेक्टेड है और वहां से गैस आ रही है और ये गर्म कर रहा है, ठीक। तो जैसे जैसे आप इसको हीट करते जाओगे क्या होगा, ये जो बच उसमें जो अनडिसॉल्व्ड सॉल्ट था उसको भी डिसॉल्व करने लगेगा। लेकिन हर एक चीज की एक लिमिट होती है, तो एक टाइम ऐसा आएगा जब आप इसको हीट करने के बाद भी इसमें फिर और, जैसे कि यहाँ पे हमने एक बार, दो बार, तीन बार डाला था, चम्मच से नमक डाला था, ठीक। उसी तरीके से यहाँ पर गर्म करने के बाद एक चम्मच डाल दिया, दो चम्मच, दोबारा फिर एक चम्मच डाल दिया, फिर एक चम्मच, फिर हम जब चौथा चम्मच डालेंगे तो ये डिसॉल्व होना बंद हो जाएगा। And this solution is called what, इसको मैं इरेज कर दूं पहले, ये वाला सॉल्यूशन आपका कहलाएगा सुपर सैचुरेटेड, ठीक है।
Super saturated. Super मतलब अपने आप में क्लियर हो रहा है ना, पहले वाले से डिग्रीज की बड़ी हो गई। इस एग्जाम्पल को आप एक जगह और देख सकते हो बहुत आराम से, बहुत इजीली। देखो मैंने पिक्चर उसकी यूज की है। ये जो आपको सामने घड़ा दिख रहा है, ये वाला, ये शाइनी दिख रहा है। मार्केट में आप कभी घड़ा देखने जाना, आपको कभी भी शाइनी नहीं दिखाई देगा। रीजन क्या है, जब आप नया घड़ा लेके आते हो <coughs> तो इस घड़े में जो पोर्स होते हैं, पानी इसमें धीरे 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 एब्जॉर्ब होने लगता है और वो बाहर निकलता है। देखो उसमें पीछे वाली प्रोसेस भी कवर अप हो रही है। जब वो पानी बाहर निकलता है तो वो पानी जो ड्रॉपलेट्स के फॉर्म में होता है वो एवोपोरेट होने लगता है, यहाँ से गायब होता है, बाहर की हीट लेता है, वो हीट यहाँ पे छोड़ देता, यहाँ से हीट लेता है, ये पानी, ये इसकी जो सरफेस है ये ठंडी होने लगती है, जिसकी वजह से पानी अंदर ठंडा हो जाता है। ठीक, चलो वो बात की चीजें, वो आगे का टॉपिक है, लेकिन फिलहाल यह है कि यहाँ पे ड्रॉपलेट्स आती हैं और एवोपोरेट हो जाती हैं। लेकिन at the end of the season मान मीन्स मान लेते हैं कि अगर आपने ये जो घड़ा खरीदा है मई में खरीदा है, मंथ ऑफ मे, ठीक, और आप इसको देख रहे हो सितंबर में, तो ये सितंबर में ये पानी इस तरीके से आपको ये बाहर दिखाई देगा, ये पूरा गीला दिखने लगेगा। This is called super saturation, क्योंकि इसके पोर्स अब इस लायक नहीं बचे हैं कि इसमें कुछ और हो सके। पोर्स या कह सकते हैं कि पोर्स टोटली खुल चुके हैं, पानी अब धीरे धीरे बाहर आ रहा है। इसके नीचे अगर आप कोई भी वेसल रखोगे तो वो आपको भरा हुआ दिखाई दे, बहुत जल्दी भरा हुआ। जबकि मई में आपने जब खरीदा होगा तो ये सेवन टू टेन डेज लगेंगे इस वेसल को भरने में, लेकिन यहाँ सितंबर की बात करें तो इस वाले वेसल को भरने में एक दिन भी पूरा नहीं लगेगा, उससे पहले भर जाएगा। तो ये हो गया आपका सुपर सैचुरेशन। अब उसके अंदर जितनी मिट्टी थी वो ऑलरेडी गीली हो चुकी है, वो एब्जॉर्ब नहीं कर सकती, तो जब वो एब्जॉर्ब नहीं कर सकती तो उसको बाहर की तरफ निकाल देगी। ठीक है, यही एग्जाम्पल है आपका सैचुरेशन, सुपर सैचुरेशन और अनसैचुरेटेड। यहाँ जो हमने पानी लिया था यहाँ पे इस वाले केस में वो आपका अनसैचुरेटेड था। ये हो गया सुपर सैचुरेटेड और ये सुपर सैचुरेटेड का दूसरा एग्जाम्पल। ठीक है, तो आज सेशन यहीं कंप्लीट करते हैं और नेक्स्ट सेशन में हम लोग इस चैप्टर के एक्सरसाइजेस करके इस चैप्टर को क्लोज करेंगे। ठीक है, ओके बाय।